Hello friends, मैं संध्या स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल Sandhya Silai Designs पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग फुल स्लीव्स blouse ki silai सीखने वाले हैं। जैसे कि हम लोगों ने इस blouse की कटिंग पिछले वाले वीडियो में किया था, आज की इस वीडियो में हम लोग सिलाई सीखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें अपना फ्रंट पार्ट ले लेना है। इस तरह से ये हमने अपना फ्रंट पार्ट ले लिया है और इसमें सबसे पहले हमें अपने टक्स कंप्लीट करने हैं। तो ये हमने टक्स नीचे वाला कंप्लीट करेंगे सबसे पहले, तो इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे कपड़े को और यहाँ पे हम इस तरह से सिलाई लगाएंगे। तो देखो जैसे मैं यहाँ पे आपको बता रही हूँ ना, इसी तरह से सिलाई लगाना है, बाहर की तरफ सिलाई लाना है, फिर अंदर की साइड को चले जाना है। तो इस तरह से हमें अपने सारे टक्स कंप्लीट कर लेना है। तो ये देखिए, ये हमारा एक टक्स कंप्लीट हुआ। अब जैसे हमने इसको कंप्लीट किया है, सेम ऐसे ही बचे हुए तीनों टक्स को कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमें सारे टक्स, तो हमें टक्स में ना डबल डबल सिलाई लगानी है, तो इससे क्या होता है हमारे टक्स खुलते नहीं हैं। तो इस तरह से हमने सारे चारों टक्स कंप्लीट कर लिया है, इनमें सब में डबल सिलाई लगाई है। अब जैसे हमें यहाँ पे बेल्ट जोड़ना है, जैसे हमने गोलाई में कट किया है सेम वैसे ही गोलाई में यहाँ हमें अपनी बेल्ट जोड़ना है। तो इस तरह से अपने बेल्ट को रखेंगे और हाफ इंच यहाँ पे ऊपर के साइड मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई लगा लेंगे। हाफ इंच से थोड़ा सा कम भी ले सकते हो आप। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पे सिलाई लगा लिया है। अब ये सिलाई लगाने के बाद क्या करेंगे, इसको हम इस तरह से पूरा ओपन कर लेंगे और ये जो मार्जिन वाला कपड़ा है ना, इसको हम नीचे की तरफ फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद फिर यहाँ पे हम ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से ये हमने यहाँ पे सिलाई लगा लिया है। अब ये देखो, ये हमारा एक पार्ट कंप्लीट हुआ है। अभी फ्रंट पार्ट का हमने दो पार्ट कट किया था, तो एक पार्ट हमने कंप्लीट कर लिया है। अब सेम ऐसे ही हमको दूसरा वाला पार्ट भी कंप्लीट कर लेना है। तो ये देखिए, ये हमारे दोनों पार्ट कंप्लीट हो गए हैं। अब इस तरह से ये दोनों पार्ट कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे हम अपनी हुक पट्टी और आई पट्टी लगाएंगे। तो इस तरह से अपनी हुक पट्टी ले लेना है जो हमने कट किया था। अब हम क्या करेंगे, इसको पहले अपने फ्रंट पार्ट के बराबर से इसे कट कर लेंगे और यहाँ पे फिर इसके बाद हाँ, वो एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए यहाँ पे सिलाई लगा लेना है। तो जो हमने कपड़ा रखा है ना, तो इसको हम सीधे में सीधा दोनों का अंदर मिला के रखा था। अब हम क्या करेंगे, इसको पूरा ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद जो मार्जिन है इसको हम पट्टी की तरफ फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे। ये हमने सिलाई लगा लिया। अब हम क्या करेंगे, इस पट्टी को ऐसे फोल्ड कर देंगे और फोल्ड करने के बाद फिर से इसको अंदर की साइड को फोल्ड कर देंगे। तो ये जो हमारी हुक पट्टी है ना, ये अभी हम हुक पट्टी लगा रहे हैं। तो ये हुक पट्टी जो है ना, तो इसको हम पूरी अंदर की तरफ को फोल्ड कर देते हैं। तो इस तरह से ये हमारी हुक पट्टी कंप्लीट हो गई है। और अब हम आई पट्टी लगाना सीखेंगे। तो देखो इसको भी हमने बराबर से कट कर लिया है। अब इसको बराबर से कट करने के बाद यहाँ पे भी हम हाँ एक पैर का मार्जिन लेते हुए यहाँ सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमने यहाँ पे सिलाई लगा लिया है।
अब इसके बाद इसको भी पूरा ओपन करना है। अब हम मार्जिन पे यहाँ पे सिलाई नहीं लगाएंगे। अब हम क्या करेंगे, आगे से सिर्फ कटे हुए कपड़े को अंदर की तरफ को फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे जितना हमारा एक पैर हो, का मार्जिन होता है ना, उतना ही हमने फोल्ड किया है। अब इसके बाद क्या करेंगे, इसको पूरा ऐसे सीधे साइड को फोल्ड कर लेंगे। तो नीचे वाली पट्टी हमारी दबनी चाहिए, ऊपर से हम ऐसे सिलाई लगाएंगे। तो थोड़ा से हमें बड़ी करके पट्टी को नीचे की तरफ से लगाना है। तो ये देखिए ये हमारी सिलाई लग गई है। मैं इधर साइड से भी दिखा देती हूँ। इस तरह से हमारी सिलाई लग के कंप्लीट हुई है। ये हमारी आई पट्टी भी कंप्लीट हो गई है। अब ये हमने हुक पट्टी और आई पट्टी कंप्लीट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, अपनी हुक पट्टी को आई पट्टी के ऊपर ऐसे रखेंगे। रखने के बाद यहाँ पे हम बड़ी बखिया से सिलाई लगा लेंगे। तो ये सिलाई हम क्यों लगाए हैं, जिससे कि हमें ये वाली सिलाई लगाने से ना हम फिर ना blouse हमारे फिटिंग डालने में सही रहता है। अब हम क्या करेंगे, बैक पार्ट ले लेंगे। तो बैक पार्ट में हमें ये जो डॉट लगाए थे निशान डॉट के, सबसे पहले हमें डॉट कंप्लीट कर लेना है। तो यहाँ पे भी हमने डबल सिलाई लगाया है। सेम ऐसे ही दोनों डॉट कंप्लीट कर लेना है और डबल सिलाई दोनों में लगाना है। इस तरह से ये हमने बैक पार्ट के डॉट भी कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद ये जो हमारा बैक पार्ट है इसको हम इस तरह से रखेंगे, यानी कि सीधा भाग ऊपर की तरफ और उल्टा भाग नीचे की तरफ। अब इस तरह से रखने के बाद जो हमने फ्रंट पार्ट तैयार करके रखा था इसको हम ऐसे रखेंगे। तो दोनों का सीधा साइड अंदर की तरफ मिलाना है, उल्टा ये है और उल्टा ये है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले हमें अपने शोल्डर जॉइंट करना है। तो इस तरह से शोल्डर मिलाना है और हाफ इंच की मार्जिन लेते हुए यहाँ सिलाई लगा लेनी है और दोनों शोल्डर हमें यहाँ जोड़ लेना है और डबल सिलाई लगानी है, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारे शोल्डर भी कंप्लीट हो गए हैं। अब शोल्डर कंप्लीट करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ इस कपड़े को ना फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट को दोनों को बराबर से रखेंगे। तो ये हमारा सिल्की कपड़ा है ना, तो बहुत ही अच्छे से रखना है जिससे कि हमारी कहीं पे भी सिलवट ना रह जाए। अब ऐसे रखने के बाद बराबर से अब हम यहाँ पे सीने का नाप लगाएंगे। तो जितना भी आपका चेस्ट है ना उसका हमें, जैसे आप गोलाई पे नाप रहे हो पूरा चेस्ट, तो यहाँ पे हमको उसका दूसरा भाग लेना है और इस तरह से निशान लगा लेना है। अब हम क्या करेंगे, ऐसे ही नीचे की तरफ दे, देखो यहाँ पे हमारा बिल्कुल सेंटर पर सेंटर होना चाहिए। मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। ये देखिए जो हमने बीस इंच लिया है उसका दस इंच हमारा बिल्कुल सेंटर पर है। इसके बाद अब सेम ऐसे ही हम कमर का भी निशान लगा लेंगे। तो जितनी भी कमर है उसका आधा कर लेंगे। आधा करने के बाद यहाँ पे निशान लगा लेना है और ऐसे ही इधर भी लगा लेंगे। अब देखो ये मार्जिन दोनों जो हमने निशान लगाया है ना, यहाँ पे हम ऐसे लाइन खींच देंगे और इसी लाइन के ऊपर हम यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। तो अब हम ये सिलाई डबल सिलाई लगाएंगे। इस तरह से ये हमने सिलाई लगा लिया है और जो हमारा फ्रंट पार्ट का मार्जिन है ना, इसको हम कट कर देंगे।
तो देखिए इस तरह से ये हमने कट कर दिया है बराबर से, बिल्कुल हमें सिलाई से नहीं कट करना है, सिर्फ हमें उसे बराबर करना है। अब बराबर करने के बाद ये जो बैक पार्ट का हमारा मार्जिन है इसको हम ऐसे कपड़े के कटे हुए भाग को फोल्ड कर देंगे और ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो ये आप बड़ी बखिया से सिलाई लगा सकते हो, सेम ऐसे ही हम दूसरे साइड भी कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमारे फिटिंग भी कंप्लीट हो गई है। अब इतना करने के बाद हम ये बीच में जो सिलाई लगाए थे ना इसको हम खोल देंगे। तो ये ये सिलाई लगाने से क्या फ़ायदा होता है, जैसे कि हम लोग फिटिंग डालते हैं ना तो फिटिंग डालने में आसानी रहती है। अब नीचे का बॉटम फोल्ड करेंगे तो बॉटम हमने जब लेंथ, जब हमने blouse कट किया था ना तो लेंथ हमारी कम थी, तो हमने नीचे के लिए अलग से एक पट्टी बना के फोल्ड करेंगे बॉटम, ठीक है। अगर यहाँ पे आपने लेंथ पूरी ली ली है तो फिर आपको बॉटम के लिए अलग से पट्टी नहीं लगानी है, आप सीधे उसी कपड़े को फोल्ड कर दीजिएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस पट्टी को इस तरह से लगाएंगे और यहाँ पे एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई लगा लेंगे पूरे में। तो देखिए इस तरह से ये हमने सिलाई लगा लिया है। अब इतनी सिलाई लगाने के बाद क्या करेंगे, और ये जो हमारा आगे की साइड कटा हुआ कपड़ा है ना उसको हम अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया है। अब देखो ये जो मार्जिन है इसको हम नीचे की साइड जो हमने पट्टी लगाई उधर साइड को एक बार फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे, जिससे हमारी अच्छे से फिनिशिंग के साथ में पट्टी पूरी पलट जाएगी। अब हम क्या करेंगे, इस पट्टी को ऐसे फोल्ड कर देंगे और फोल्ड करने के बाद इसको हम पूरा अंदर की तरफ blouse की तरफ जितनी पट्टी लगाई है पूरी फोल्ड करके यहाँ पे हम बड़ी बखिया से सिलाई लगा लेंगे, जिससे कि हमें यहाँ बाद में तुरपाई करनी होगी। तो हम यहाँ पे बड़ी बखिया से सिलाई लगा लेते हैं। तो इस तरह से ये देखिए हम नीचे का पूरा बॉटम फोल्ड कर दिया है। अब इस तरह से ये बॉटम फोल्ड करने के बाद यहाँ पे हम अपनी पाइपिंग लगाएंगे। तो पाइपिंग लगाने के लिए जो हमने औरेब पट्टियाँ कट की थी ना, तो सबसे पहले हम अपनी औरेब पट्टी ले लेंगे। तो इस तरह से ये हमने अपने औरेब पट्टी ले लिया है और इसको हमको औरेब में ही आगे से बराबर कर लेना है, यानी कि इस तरह से थोड़ी हमारी तिरछी है ना तो इसको हम वैसे तो सिलाई लगाएंगे नहीं, औरेब में ऐसे लिया और यहाँ पे हमें एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए औरेब में ही सिलाई लगा लेनी है। इस तरह से ये हमने यहाँ पे सिलाई लगा लिया है। अब आगे आपको जितनी भी पट्टियाँ जोड़नी है ना सेम इसी तरह से आप पट्टियाँ लगाते जाइएगा। तो इस तरह से ये हमारी पट्टी लग गई है फ्रेंड्स। अब इतना करने के बाद हम क्या करेंगे, अपना blouse लेंगे। तो blouse को ऐसे रखना है, रखने के बाद यहाँ पे हम अपनी पट्टी को ऐसे ऐसे एक फोल्ड में नहीं लेंगे, इसको हमको उल्टा साइड जो हमारा कर सिलाई वाला मार्जिन है उसको अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए यहाँ पे हमें डबल फोल्ड कर लेना है और फिर इसको इसके बाद हम आगे से इसको कट कर लेंगे, सीधा कर लेंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको फिर से आगे की साइड से ऐसे फोल्ड कर लेंगे और फिर डबल फोल्ड में ले लेंगे इसको। और ऐसे करने के बाद फिर हम अपने गले के ऊपर ऐसे लगाएंगे और यहाँ पे फिर एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए यहाँ हमें सिलाई लगा लेनी है।
पूरे ही गले में हम ये पट्टी को अपने यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से ये देखिए हमने सिलाई लगा लिया है। अब जो हमारा मार्जिन है उसको हम पट्टी की तरह फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद फिर हम यहाँ पे एक रोल बनाएंगे, यानी कि एक पाइपिंग बनाएंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पे पाइपिंग बनाया और फिर इसके बाद इसको ऐसे ही पकड़ के यहाँ पे ऊपर से सिलाई लगानी है। तो ये जो सिलाई लगाएंगे ना, तो ये सिलाई ना ही ना तो हम अपने blouse वाले कपड़े पे लगाएंगे और ना ही जो हमारी पाइपिंग है उसमें लगाएंगे। तो ये सिलाई हम कहाँ लगाएंगे, जो हमने अभी सिलाई लगाई थी ना पाइप, वो अपनी पट्टी को लगाते समय, तो उसी सिलाई के ऊपर लगानी है। तो इस तरह से ये देखिए ये हमारी पूरी पट्टी हमने यहाँ पे पूरे पाइपिंग में सिलाई लगा लिया है। तो आप देख सकते हो, एक, एक बार मैं आपको उल्टे साइड भी दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे हमारा मार्जिन बिल्कुल भी बाहर नहीं है, पूरा मार्जिन अंदर चला गया है। इस तरह से ये हमारा पूरा blouse कंप्लीट हो गया है। अब हम इसमें स्लीव्स लगाना अगली वीडियो में सीखने वाले हैं और बाकी का blouse हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। I hope आपको समझ में आ गया होगा और जहाँ पे भी आपका समझ में नहीं आया है तो प्लीज़ मुझसे कमेंट करके आप पूछ सकते हो। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।